आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है, यदि a plus B plus C बराबर पाई हो तो सिद्ध कीजिए कि कॉट बी गुना cot C plus cot C गुना कॉट A plus cot A गुना कॉट बी बराबर हो एक के। चलिए दोस्तों, इस प्रश्न को हल करते हैं। हमें दिया हुआ है a plus B plus C बराबर पाई, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों हम लिख सकते हैं a प्लस बी और c को उस तरफ भेज देंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास पाई माइनस सी। अब दोनों तरफ हम tan ले लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा tan a प्लस बी और इस तरफ आ जाएगा हमारे पास tan पाई माइनस सी, ठीक है। जैसा कि दोस्तों त्रिकोणमिति में हमने एक सूत्र पढ़ा है जिसके द्वारा हम लिख सकते हैं tan a प्लस बी बराबर होता है tan a plus tan B और बटा में आ जाएगा हमारे पास एक माइनस tan ए गुना tan बी के, ठीक है। ठीक इसी प्रकार दोस्तों हमने एक और सूत्र पढ़ा है जिसके द्वारा हम लिख सकते हैं tan पाई माइनस थीटा बराबर होता है माइनस tan थीटा के, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों इस सूत्र की मदद से tan a प्लस बी को हम लिख सकते हैं tan a plus tan B और बटा में आ जाएगा हमारे पास एक माइनस tan ए गुना tan बी, ठीक है, बराबर tan पाई माइनस सी को हम इस सूत्र की मदद से लिख सकते हैं माइनस का tan सी। आगे दोस्तों जब हम इसका गुना कर देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा tan a plus tan B और एक का गुना होगा इसमें तो ये माइनस tan सी हो जाएगा, बराबर के इस तरफ ले आएंगे तो ये आ जाएगा प्लस का tan सी और बराबर के इस तरफ देख सकते हैं माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और हमारे पास आ जाएगा tan A tan B tan C। तो यहाँ पे लिख लेंगे tan A गुना tan B गुना tan सी, ठीक है। अब दोस्तों हम यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों पक्षों में हम tan A tan B tan C का भाग कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं tan A और इसे अलग करके लिखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा tan A बटा tan A गुना tan B गुना tan C, ठीक है, प्लस यहाँ से आ जाएगा हमारे पास tan B और इसके बटा में आ जाएगा tan A गुना tan B गुना tan C प्लस यहाँ से आ जाएगा हमारे पास tan C और बटा में आ जाएगा हमारे पास tan A गुना tan B गुना tan C, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों इस तरफ जब हम tan A tan B tan C का भाग करेंगे तो ये दोनों कट जाएगा और एक आ जाएगा हमारे पास। यहाँ से देख सकते हैं tan A से tan A कट जाएगा, tan B से tan B कट जाएगा, tan C से tan C कट जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एक बटा tan B गुना tan C और जैसा कि हम जानते हैं कि एक बटा tan थीटा बराबर होता है कॉट थीटा के, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं ये आ जाएगा हमारे पास कॉट बी गुना कॉट सी प्लस यहाँ से आ जाएगा हमारे पास कॉट ए गुना कॉट सी प्लस यहाँ से आ जाएगा हमारे पास कॉट ए गुना कॉट बी, ठीक है, और ये बराबर हो जाएगा एक के। तो यहाँ से दोस्तों देख सकते हैं कि प्रश्न में भी यही दिया हुआ है, तो हम कह सकते हैं कि यह सिद्ध होता है। आशा करता हूँ कि आपको इस प्रश्न का हल समझ में आया होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।